Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि जानते हैं, हम आज जो है आपके लिए CTET का क्वेश्चन बैंक लेकर क्वेश्चन पेपर लेकर आते हैं। इसमें जो आज बारी है हम लोग देखेंगे जिसको, वो है 31 जनवरी 2021 की, है ना। तो आज हम लोग 31 जनवरी 2021 का पेपर देखेंगे। इसके पहले हम लोगों ने जो है देखा था पार्ट टू में, वो हमको एग्जैक्ट डेट याद नहीं आ रहा, लेकिन उसके जस्ट बाद जो है ये 31 जनवरी 2021 की वीडियो है और इसको हम लोग आज देखेंगे इसका प्रश्न पत्र। चलिए शुरू करते हैं। ये पार्ट वन है, इसमें एक से लेकर 75 क्वेश्चन होगा। उसके बाद इसका पार्ट टू बनाएंगे जिसमें 76 से लेकर 150 तक क्वेश्चन होगा। चलिए आगाज करते हैं आज की वीडियो का। सबसे पहला प्रश्न है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से। एक नंबर को देखते हैं हम लोग। विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को विविध विन्यासों के उदाहरण लेने चाहिए। क्या है प्रश्न? विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को विविध विन्यासों के उदाहरण लेने चाहिए। मतलब कि अलग-अलग पृष्ठभूमि का अगर सीखने वाला है तो उसको संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को अलग-अलग विन्यास का उदाहरण लेना चाहिए। ठीक है, चलिए दो नंबर देखते हैं। समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है, है ना। समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देकर। मतलब समस्या समाधान क्षमताओं को, समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है, तो लगातार अभ्यास और कार्यान्वयन पर जोर देकर। ऑप्शन नंबर सी राइट था। Option number question number three को देखते हैं। अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या करनी चाहिए? कह रहा है अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों को जरूरत, छात्रों की जरूरत को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या करनी चाहिए? तो इसके लिए एक अध्यापक को शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग करना चाहिए। क्या प्रश्न था, इसको फिर से देखेंगे कि अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों को, छात्रों की जरूरतों को, अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए, है ना, क्या नहीं। अच्छा प्रश्न हो गया था गलती। अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए? तो उनको, एक अध्यापक को शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग नहीं करना चाहिए। शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
चलिए ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? अपसारी चिंतन। क्या है? अपसारी चिंतन। सृजनात्मकता की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? अपसारी चिंतन। चलिए आप क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? तो अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना है। क्या है? ऑप्शन नंबर डी राइट है इसका, है ना। निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? तो अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम जो है वह संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना है। चलिए छह नंबर को देखते हैं। एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए, क्योंकि त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। प्रश्न को समझेंगे। एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए, क्योंकि त्रुटि की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है। सेवन को देखते हैं। अधिगम की अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है? तो अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है? तो अधिगम की अभिप्रेरणा को प्रवीणता अभिमुख लक्ष्य लक्ष्यों पर जोर देकर जो है कायम रखा जा सकता है। अधिगम की अभिप्रेरणा को, अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है? तो अधिगम की अभिप्रेरणा को प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर, है ना, कायम रखा जा सकता है। एट देखते हैं। शर्मिंदगी, है ना, शर्मिंदगी का संज्ञान, शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, है ना। शर्मिंदगी का किस पर? शर्मिंदगी का संज्ञान पर, शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। अधिगम का संरचनात्मक विचार यह सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं। अधिगम का, है ना, क्या कह रहा है? अधिगम का संरचनात्मक विचार यह सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में बच्चे सक्रिय भूमिका, ज्ञान की संरचना में बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं।
दस देखते हैं, अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? तो अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? तो योग्यता सुधार्य। अधिगम के लिए निम्न में से योग्यता सुधार्य जो है यह धारणा उपयुक्त है, है ना। अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? योग्यता सुधार्य। चलिए अलेवन को देखते हैं। निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों की संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक है? तो निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों के संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक है? यह है अन्वेषण और संवाद। अन्वेषण और संवाद एक ऐसा चीज है, है ना, जो विद्यार्थियों की संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक है, अन्वेषण और संवाद। बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब सूचना अलग-अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाए, है ना। बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब सूचना अलग-अलग टुकड़े में प्रस्तुत करेंगे तो बच्चों को सीखने में क्या होगी? कठिनाई होगी। इसका मतलब सूचना को अलग-अलग टुकड़ों में प्रस्तुत नहीं करना है। अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है? तो अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है? संतुलित उत्तेजना, कोई भय नहीं। ये जो है ऑप्शन नंबर ए राइट है कि अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है? तो अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था है संतुलित उत्तेजना और कोई भय नहीं। बच्चों के विकास, बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को प्रतिरूपित किया जा सकता है। देखिए क्या प्रश्न है, बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस पर प्रतिरूपित किया जा सकता है? तो ये जो है आनुवंशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर, है ना। बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस पर प्रतिरूपित किया जा सकता है? तो बच्चों के विकास की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस पर प्रतिरूपित किया जा सकता है? ये प्रतिरूपित किया जा सकता है आनुवांशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर, पारस्परिकता पर। चलिए ठीक है, फिफ्टीन देखते हैं। एक कार्य के दौरान शायना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक क्या दर्शाता है? तो इस तरह का व्यक्तिगत वाक स्वतः नियमन दर्शाता है। क्या दर्शाता है? स्वतः नियमन। क्या दर्शाता है? स्वतः नियमन दर्शाता है। एक कार्य के दौरान शायना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह का व्यक्तिगत वाक्य क्या दर्शाता है? तो यह स्वतः नियमन दर्शाता है।
चलिए सिक्सटीन को देखते हैं। मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए। तो मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य क्या होना चाहिए? मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए विद्यार्थी की जरूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना। मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य क्या होना चाहिए? विद्यार्थियों की जरूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना। ये मूल्यांकन पद्धतियों का लक्ष्य होना चाहिए। सेवनटीन को देखते हैं। एक गतिविधि के दौरान, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारा जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की यह योजना अधिगम के लिए पाड़ आधारभूत संरचना का काम करेगी। क्या बोल रहा है? एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारे जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की यह योजना अधिगम के लिए पाड़ आधारभूत संरचना का काम करेगी। चलिए ठीक है, 18 को देखते हैं। एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार न करो, लड़के रोते नहीं। पिता का यह कथन जो है यह क्या है? यह लैंगिक रूढ़िवादिताओं को दर्शाता है। ये क्या दर्शाता है? लैंगिक रूढ़िवादिताओं को दर्शाता है। एक प्रगतिशील कक्षा में ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए। कह रहा है एक प्रगतिशील कक्षा में क्या होना चाहिए? एक प्रगतिशील कक्षा में ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए। 20 को देखते हैं। लॉरेंस कोलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे इसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के डैश चरण को दर्शाता है। तो यह प्रथागत नैतिक विकास के प्रथागत चरण को दर्शाता है, है ना। लॉरेंस कोलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे उसे स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के डैश चरण को दर्शाता है। ये नैतिक विकास के प्रथागत चरण को दर्शाता है। बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से ये कथन सही है कि विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीयक कारक है और परिवार समाजीकरण का एक प्राथमिक कारक है। विद्यालय को देखिए, विद्यालय को समाजीकरण का एक द्वितीयक सेकेंडरी फैक्टर माना गया है, जबकि परिवार को, फैमिली को जो है ये समाजीकरण का एक प्रथम जो है आपका प्रथम कारक माना गया है, है ना, प्राइमरी कॉज माना गया है। चलिए बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है कि बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएँ हैं। ये प्रश्न अच्छा है। बहुबुद्धि बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है कि बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएँ हैं। क्या जोर देता है कि बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएँ हैं। जिन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? तो जिन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? तो ये मुख्य गुण होता है विचार या सोच में केंद्रीकरण। क्या होता है? विचार या सोच में केंद्रीकरण, है ना। जिन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? तो इसमें विकास का मुख्य गुण होता है विचार सोच में केंद्रीकरण। चौबीस को देखते हैं, विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? विकास बहुआयामी होता है, ऑप्शन बी राइट है। विकास जो होता है वो क्या होता है? बहुआयामी, विकास बहुआयामी होता है, ये सही है। ट्वेंटी फाइव को देखते हैं, लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में डैश के महत्व पर जोर देता है। तो ये सांस्कृतिक उपकरणों पर, किस पर? सांस्कृतिक उपकरणों पर जोर देता है, है ना। लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में डैश के महत्व पर जोर देता है। तो ये अधिगम प्रक्रिया में सांस्कृतिक उपकरणों पर जोर देता है। ट्वेंटी सिक्स देखते हैं, जिन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को डैश के रूप में वर्णित करते हैं। तो ये जो है स्कीमा मनोबंध, किसके रूप में? स्कीमा मनोबंध के रूप में वर्णित करते हैं। जिन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को डैश के रूप में वर्णित करते हैं, तो यह स्कीमा मनोबंध के रूप में वर्णित करते हैं। चलिए ट्वेंटी सेवन को देखते हैं। एक समावेशी कक्षा में डैश पर जोर होना चाहिए। तो एक समावेशी कक्षा में हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करना। देखिए, एक समावेशी कक्षा में डैश पर जोर होना चाहिए। तो एक समावेशी कक्षा में हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करने पर जोर होना चाहिए। दिव्यांग 28 को देखते हैं। दिव्यांग जन अधिकार अधिनियम दो हज़ार सोलह के अनुसार निम्न में से किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है। क्या प्रश्न है? देखिए फिर समझिए। 28 को दिव्यांगजन अधिकतर, सॉरी, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार निम्न में से किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? तो यह उपयुक्त है छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है।
ट्वेंटी नाइन को देखते हैं। जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? तो जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में जो विकास का क्रम है वो है सांवेदिक, मूर्त और अमूर्त। पहले है सांवेदिक, सांवेदिक ऑप्शन नंबर सी राइट है, सांवेदिक, फिर मूर्त अवस्था और फिर अमूर्त। तो सांवेदिक, मूर्त और अमूर्त। चलिए थर्टी को देखते हैं। तीस नंबर, एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा जाना चाहिए? एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा देखा जाना चाहिए? तो एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण है। क्या प्रश्न है? तीस को देखिएगा। एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा जाना चाहिए? तो एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण के रूप में देखा जाना चाहिए। हो गया। अब मैथ है और गणित में तीस प्रश्न होंगे, तो आप जानते हैं गणित के प्रश्नों को जो है यहाँ पर सॉल्व करने में टाइम लगेगा मित्र, तो थोड़ा सा जो है इसमें जो जो इससे संबंधित है उसको हम लोग देख लेंगे और जो प्योर मैथ होगा उसको देखते हैं, बनेगा तो बनाएंगे, नहीं तो फिर ज़्यादा समय लगेगा तो छोड़ देंगे। चलिए ठीक है, थर्टी वन को देखते हैं। गणित के शिक्षण अधिगम पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव होने की संभावना न्यूनतम है? तो गणित के शिक्षण अधिगम पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव होने की संभावना न्यूनतम है? तो ये छात्रों के गलत उत्तरों के पूरे हल देना, छात्रों के गलत उत्तरों के पूरे हल देना गणित के शिक्षण अधिगम पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव होने की संभावना न्यूनतम है। चलिए थर्टी टू में एक प्रश्न है। रोहित ने अनुभव किया कि वर्ग एक समचतुर्भुज है और एक आयत दोनों ही है। वह वैन हील के मानस चिंतन के कौन से चरण पर है? वे स्तर दो संबंध पर है। वो किस पर है? स्तर दो संबंध पर है। प्रश्न कहता है कि रोहित ने अनुभव किया कि वर्ग एक समचतुर्भुज है, समचतुर्भुज और एक आयत दोनों ही है। मतलब वर्ग जो है एक समचतुर्भुज भी है और एक आयत भी है, दोनों ही है। वह वह वैन हील के मानस चिंतन के कौन से चरण पर है? तो स्तर दो पर संबंध पर है। चलिए ठीक है, थर्टी थ्री को देखते हैं। किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होता है। पूर्ण संख्याओं के इस गुण को इस प्रकार उल्लेखित किया जाता है, तो ये संवरक गुण के रूप में, किसके रूप में? तो संवरक गुण। किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होता है। पूर्ण संख्याओं के इस गुण को इस प्रकार उल्लेखित किया जाता है, तो संवरक गुण। थर्टी थ्री, थर्टी फोर देखते हैं।
गणित के शिक्षण अधिगम के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो गणितीय ज्ञान के सर्जन में तर्क और वार्ता की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। देखिए, गणित के प्रश्न क्या कर रहा है, गणित के शिक्षण अधिगम में के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यह जो ऑप्शन नंबर बी है कि गणितीय ज्ञान के सर्जन में तर्क और वार्ता की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, ये तो गलत है। मतलब क्या, ये कथन सत्य नहीं है। लेकिन हमको देखना है सत्य कथन क्या है। गणित के शिक्षण अधिगम के विषय में सत्य कथन है ऑप्शन नंबर ए, सी और डी। ऑप्शन नंबर ए है कि नमूनों के अवलोकन और सामान्यीकरण से प्राथमिक शिक्षा के, सॉरी, प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थियों में गणितीय ज्ञान का सर्जन किया जा सकता है, ये सही है। ऑप्शन सी भी सही है। गणितीय अधिगम एक सामाजिक प्रक्रिया है जिसमें संवाद सम्मिलित है, ये भी सही है। और ऑप्शन नंबर डी भी सही है। गणितीय ज्ञान की रचना में संस्कृति और संदर्भों की कोई भूमिका नहीं है। थर्टी फाइव को देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर संख्याओं को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? तो प्राथमिक स्तर पर संख्याओं को पढ़ाने के लिए ए और डी, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी राइट है। देखिए ए में क्या है, संख्याओं को अंतर्देशी समझ को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, और डी है संख्याओं में अनुक्रम और संगति को प्रोत्साहित करना चाहिए। मतलब संख्याओं की अंतर्दर्शी है ना, अंतर्दर्शी समझ को प्रोत्साहित करना चाहिए और संख्याओं के अनुक्रम और संगति को प्रोत्साहित करना चाहिए। थर्टी सिक्स को देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर गणित पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू अत्यंत महत्वपूर्ण है? तो प्राथमिक स्तर पर गणित पढ़ाने के लिए कौन सा पहलू महत्वपूर्ण है? तो ये महत्वपूर्ण है गणित को बच्चों के जीवन के अनुभवों का भाग बनाना, है ना, गणित को बच्चों के जीवन के अनुभवों का भाग बनाना, ये जो है प्राथमिक स्तर पर गणित पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से ये पहलू अत्यंत महत्वपूर्ण है। थर्टी सेवन को देखते हैं। गणित की प्रकृति के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो गणितीय ज्ञान की संरचना में तर्क कौशल महत्वपूर्ण है, ये जो है गलत है। देखिए गणित की प्रकृति के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो गणित की प्रकृति के विषय में ये वाला जो है कथन सही नहीं है कि गणितीय ज्ञान की संरचना में तर्क कौशल महत्वपूर्ण है, ये गलत है। तर्क कौशल से महत्वपूर्ण नहीं है। तो महत्वपूर्ण क्या है? ऑप्शन नंबर ए को देखिए, प्राथमिक स्तर पर गणित प्रत्यक्ष है और कल्पना की आवश्यकता नहीं है। सही क्या है? दूसरा भी है सही है, गणित में विचारों के सही संचारण के लिए विशेष शब्दावली का प्रयोग होता है। और ऑप्शन डी क्या है? गणितीय संकल्पनाओं की प्रकृति श्रेणीबद्ध है। ये तीनों सही था, ऑप्शन नंबर सी गलत था।
थर्टी एट को देखते हैं। निम्नलिखित क्रियाकलापों में से किससे विद्यार्थियों में त्रिविम विवेचन दिक स्थान की समझ विकसित होने की सर्वाधिक संभावना है? तो यह है चौपड़ आकृतियों की पहचान, है ना। ये देखिए चौपड़ आकृतियों की पहचान। प्रश्न है कि निम्नलिखित क्रियाकलापों में से किससे विद्यार्थियों में त्रिविम विवेचन दिक स्थान, है ना, त्रिविम विवेचन अर्थात दिक स्थान की समझ विकसित होने की सर्वाधिक संभावना थी। यह है चौपड़ आकृति की पहचानना, चौपड़ आकृति को पहचानने में। थर्टी नाइन को देखते हैं। बच्चों को भिन्न की संकल्पना पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से क्या अत्यंत उपयुक्त है? यह है क्विजीनेयर छड़ें, क्विजीनियर छड़ें उपयुक्त है। बच्चों को भिन्न की संकल्पना पढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सा अत्यंत उपयुक्त है? तो क्विजीनेयर, क्विजीनेयर छड़ें ये जो है महत्वपूर्ण उपयुक्त है। फोर्टी को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों में से किसमें संख्या तीन का प्रयोग क्रमसूचक भाव में हुआ है? तो इस डब्बे में तीन पेंसिलों के कई समूह हैं। निम्नलिखित कथनों में से किसमें संख्या तीन का प्रयोग क्रमसूचक भाव में हुआ है? तो इस डब्बे में तीन पेंसिलों के कई समूह हैं। फोर्टी वन को देखते हैं। शुद्ध कथन को पहचानिए, है ना। फोर्टी वन है शुद्ध कथन को पहचानिए। शुद्ध कथन क्या है? किसी आकृति का आकार उसके परिमाप का निर्धारण करता है। क्या बोला? किसी आकृति का, किसी आकृति का आकार उसके परिमाप का निर्धारण करता है। शुद्ध कथन को पहचानना है ना, शुद्ध कथन को पहचानिए। किसी आकृति का आकार उसके परिमाप का निर्धारण करता है। फोर्टी टू को देखते हैं। गणितीय पाठ्यक्रम के संबंध में शुद्ध कथन को पहचानिए। तो गणितीय पाठ्यक्रम के संबंध में शुद्ध कथन क्या है, इसको पहचाना है। शुद्ध कथन है, समझ को बेहतर करने के लिए ऋणात्मक संख्याओं की संकल्पनाओं का परिचय प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए, है ना। गणितीय पाठ्यक्रम के संबंध में शुद्ध कथन को पहचानना है। तो गणितीय पाठ्यक्रम के संबंध में शुद्ध कथन क्या है? समझ को बेहतर करने के लिए ऋणात्मक संख्याओं की संकल्पनाओं का परिचय प्राथमिक स्तर पर देना चाहिए। फोर्टी थ्री को देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर त्रिभुजों की अवधारणा का परिचय देने के संबंध में शुद्ध कथन को पहचानिए, है ना। प्राथमिक स्तर पर त्रिभुजों की अवधारणा का परिचय देने के संबंध में शुद्ध कथन क्या है? तो बच्चों के समक्ष सभी प्रकार के त्रिभुज व अन्य आकृतियां भी प्रस्तुत करानी चाहिए। बच्चों के समक्ष सभी प्रकार के त्रिभुज व अन्य आकृतियां भी प्रस्तुत करानी चाहिए। ठीक है, फोर्टी थ्री हो गया, फोर्टी फोर पर आते हैं। देखिए, एक विभाजन के प्रश्न में भाजक भागफल का पाँच गुना है और शेषफल का दो गुना है। यदि शेषफल पाँच है तो संख्या क्या है? संख्या कौन सी होगी? पच्चीस होगी। एक विभाजन के प्रश्न में भाजक भागफल का पाँच गुना है और शेषफल का दो गुना है, एक्स वाई मान के बनाइएगा। यदि शेषफल पाँच संख्या, ये ऐसे ही बन जाएगा, कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव। चलिए, पाँच क्रमागत संख्याओं का योग बीस है, प्रथम तीन क्रमागत संख्याओं का योग क्या होगा? नाइन। क्या होगा? नौ होगा। पाँच क्रमागत संख्याओं का योग बीस है, प्रथम तीन क्रम, मान लीजिए एगो एक्स है, एक क्रमागत संख्या एक्स है, पहली क्रमागत संख्या एक्स है, दूसरी एक्स प्लस वन, तीसरी एक्स प्लस टू, चौथी एक्स प्लस थ्री और पांचवी एक्स प्लस फोर, सबको जोड़ के बीस के बराबर कीजिए, एक्स का मान निकालिए, प्रथम संख्या मिल जाएगा, उसके बाद प्रथम तीन क्रमांक निकाल दीजिएगा, तीन क्रमांक संख्याओं का योग निकाल दीजिएगा। फोर्टी सिक्स को देखते हैं। एक वर्ग के रूप में तार 144 वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल घेरती है, यदि इसी तार को एक आयत के रूप में मोड़ा जाए, इसकी लंबाई सोलह सेंटीमीटर है तो कितना क्षेत्रफल घेरेगा? आराम से बन जाएगा। एक वर्ग के रूप में 144 वर्ग सेंटीमीटर, इस वर्ग की भुजा कितनी हो गई? बारह सेंटीमीटर, है ना। यदि इसी तार को एक आयत के रूप में मोड़ा, आयत के रूप में मोड़िएगा तो वर्ग का जो पेरीमीटर होगा वह आयत की परिमिति हो जाएगी, और लंबाई मालूम है, चौड़ाई एक्स मान के उसका निकाल दीजिए, हो गया, कितना हो जाएगा? एक सौ अट्ठाईस वर्ग सेंटीमीटर। फोर्टी सेवन देखते हैं। निम्नलिखित भिन्नों में से सबसे बड़ी और दूसरी सबसे बड़ी भिन्न क्या है? तो इसमें सबका एलसीएम ले लीजिएगा नीचे से और निकाल लीजिएगा, ये होगा फाइव बटे सिक्स और थ्री बटे फोर, राइट आंसर है। फोर्टी एट, अस्मिता विद्यालय की गोष्ठी में साढ़े आठ ए एम से पंद्रह मिनट पहले पहुंची, वह अपने सहकर्मी से आधा घंटा पहले पहुंची, जो कि गोष्ठी के लिए चालीस मिनट की देरी से पहुंचा था। गोष्ठी का निर्धारित समय क्या होगा? ये आठ बजकर पाँच मिनट निकाल लीजिएगा। चलिए फोर्टी नाइन को देखते हैं। एक सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर गुना एक सेंटीमीटर वाले अड़तालीस छोटे वर्गों को कुल कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है कि परिणामिक क्षेत्रफल 48 वर्ग सेंटीमीटर हो? ये कितना होगा? पाँच। विद्यालय की सभा में एक कक्षा के विद्यार्थी एक पंक्ति में खड़े हैं, दोनों सिरों से रूही का उन्नीसवां स्थान है। उस कक्षा में कुल कितने छात्र उपस्थित हैं? दोनों तरफ से उन्नीसवां है, इसका मतलब उन्नीस दूना अड़तीस छात्र हो रहा है, लेकिन उन्नीस जो है दो बार आ रहा है, एक बार इधर से भी और एक बार उधर से, इसलिए कितना हो जाएगा? अड़तीस माइनस एक बराबर थर्टी सेवन राइट आंसर हो जाएगा। हो गया आपका नंबर ऑप्शन डी राइट है। एक संख्या एक सौ के आधे से अधिक है, यह छः दहाई से अधिक है और आठ दहाई से कम है, इसके अंकों का योग नौ है, इसका दहाई का अंक इकाई के अंक का दोगुना है, संख्या कौन हो जाएगा? सिक्सटी थ्री निकाल लीजिएगा।
चलिए फिफ्टी टू भी देख लीजिएगा। फिफ्टी थ्री को देखते हैं, ये भी सवाल है फिफ्टी थ्री देखिएगा फिफ्टी फोर ठीक है फिफ्टी फाइव इतना पाने के लिए इतना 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 के योग में से क्या घटाना होगा? फिफ्टी फाइव देखिए, इतना पाने के लिए, इतना पाने के लिए इतना इतना और इतना के योग में क्या घटाना होगा? तो ये चलिए ठीक है। फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सेवन सवाल है fifty eight fifty nine fifty nine गणित के हाँ फिफ्टी नाइन को देखिए। गणित के शिक्षण अधिगम संदर्भ में निम्न में से कौन सी प्रक्रिया वांछनीय है? ये ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। संकल्पनाओं को अंतर्दर्शी समझ को प्रोत्साहित करना। संकल्पनाओं की अंतर्दर्शी समझ को प्रोत्साहित करना चाहिए। ये जो है गणित के शिक्षण अधिगम संदर्भ में निम्न में से कौन सी प्रक्रिया वांछनीय है? तो संकल्पनाओं को अंतर्दर्शी समझ की अंतर्दर्शी समझ को प्रोत्साहित करना चाहिए, ठीक है? सिक्सटी को देखते हैं। गणित की कक्षा कक्ष में अध्यापक ने निम्नलिखित कुछ प्रश्न प्रस्तुत किए। उस आयत का क्या क्षेत्रफल होगा? इसकी भुजा पाँच परिमाप तीस सेंटीमीटर है। चलिए सवाल है। चलिए पर्यावरण अध्ययन पर आते हैं। भाग तीन पर। सिक्सटी वन देखते हैं। ईवीएस में मानचित्र कौशल, है ना? ईवीएस में मानचित्र कौशल स्थानों की सापेक्ष स्थिति की समझ को विकसित करता है। स्थानों की सापेक्ष स्थिति की समझ को विकसित करता है। कौन? ईवीएस में मानचित्र कौशल स्थानों की सापेक्ष स्थिति की समझ को विकसित करता है। सिक्सटी टू को देखते हैं। कक्षा पाँच के समयन आमतौर पर अपना दिया हुआ कक्षा का कार्य नहीं करते। मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा उपाय हो सकता है। तो ये क्या हो सकता है? उसकी कठिनाई का पता लगाने और उसके अनुसार कक्षा कार्य को समायोजित करने के लिए उससे बात करें। क्या कह रहा है? कक्षा पाँच के समयन आमतौर पर अपना दिया हुआ कक्षा का कार्य नहीं करते, मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा उपाय हो सकता है। तो इसको हल करने का सबसे अच्छा उपाय क्या हो सकता है? उसकी कठिनाई का पता लगाने और उसके अनुसार कक्षा कार्य को समायोजित करने के लिए उससे बात करें। सिक्सटी थ्री। मुस्कान ने परिवहन में डीजल वाहनों का उपयोग निषिद्ध होना चाहिए। मुस्कान ने परिवहन में डीजल वाहनों का उपयोग निषिद्ध होना चाहिए। विषय पर एक वाद विवाद का आयोजन किया। मुस्कान के द्वारा इस विषय पर कक्षा में वाद विवाद का आयोजन का उद्देश्य है। तो इसमें वाद विवाद है ना, इसमें कक्षा के वाद विवाद के आयोजन का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है वह पूरी तरह से परिवहन में डीजल वाहनों पर प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है। प्रश्न को फिर से एक बार देख लेते हैं। अच्छा प्रश्न है। मुस्कान ने परिवहन में डीजल वाहनों का उपयोग निषिद्ध होना चाहिए विषय पर एक वाद विवाद का आयोजन किया। मुस्कान के द्वारा इस विषय पर कक्षा में वाद विवाद के आयोजन का क्या उद्देश्य है? तो इसका उद्देश्य है वह पूरी तरह से परिवहन में डीजल वाहनों पर प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है। 64 देखते हैं। 64 कुछ हजार वर्ष पहले भारत में तालाबों के निर्माण के के अल बिरूनी के अवलोकन के आधार पर कक्षा पाँच के ईवीएस के पाठ्यपुस्तक में एक अनुच्छेद है। इस अनुच्छेद को शामिल करने का क्या उद्देश्य है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह ए, सी और डी है। क्या उद्देश्य होगा? तो इसका उद्देश्य होगा यह इतिहास के स्रोतों की पहचान करने में शिक्षार्थियों की मदद करता है। यह शिक्षार्थियों को कुछ एक हजार वर्ष पहले भारत में मौजूद तकनीक की सराहना करने में मदद करता है। और डी है, यह शिक्षार्थियों को इतिहास में इतिहास में साक्ष्य की भूमिका की सराहना करने में मदद करता है। ठीक है, 65 को देखते हैं हम लोग। ईवीएस की एकीकृत प्रकृति सहायक है। ईवीएस की एकीकृत प्रकृति सहायक है। तो ईवीएस की एकीकृत प्रकृति पाठ्यचर्या के भार को कम करने और विशिष्ट प्रकरणों को पेश करने में सहायक है, है ना। ईवीएस की एकीकृत प्रकृति सहायक है पाठ्यचर्या के भार को कम करने और विशिष्ट प्रकरणों को पेश करने में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट है। निम्नलिखित में से क्या ईवीएस में आकलन का एक व्यापक संकेत नहीं है? तो निम्नलिखित में से ईवीएस के आकलन का व्यापक संकेत नहीं है अवधारणा मानचित्र। क्या है? अवधारणा मानचित्रण। यह जो है ईवीएस में आकलन का एक व्यापक संकेतक नहीं है। 67 को देखते हैं। पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में उपयोग किया जाता है कक्षा कक्ष में जिज्ञासा को बढ़ाने के लिए। ऑप्शन नंबर बी राइट है। पर्यावरण अध्ययन में क्या कहा? पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में उपयोग किया जाता है। पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को, है ना, प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में उपयोग किया जाता है कक्षा कक्ष में जिज्ञासा को बढ़ाने के लिए।
हम्म सिक्सटी एट को देखते हैं। अपनी कक्षा में पचास से अधिक छात्रों के साथ वाणी उन्हें एक ऐसी गतिविधि में जोड़ना चाहती है जिसमें सीखने को बढ़ाने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियाँ शामिल हो। निम्न में से कौन सा क्रियाकलाप उपरोक्त कार्य के लिए ठीक होगा? इसके लिए ठीक कार्य क्या होगा? उचित एवी साधन के लिए स्मार्ट कक्षा कक्ष का उपयोग करना। इकरा, है ना, इकरा अपने शिक्षार्थियों को ईवीएस में समाचार पत्रों और पत्रिकाओं को पढ़ने के लिए क्यों प्रोत्साहित करती है? ये शिक्षार्थियों को प्रतिस्पर्धी बनाते हैं, है ना। इकरा अपने शिक्षार्थियों को ईवीएस में समाचार पत्रों और पत्रिकाओं को पढ़ने के लिए क्यों प्रोत्साहित करते हैं? क्योंकि ये शिक्षार्थियों को प्रोत्साहित सॉरी प्रतिस्पर्धाई बनाते हैं। सेवेंटी को देखते हैं। नीचे दिए गए कौन से एक राज्य में तोरांग का अर्थ है जंगल? तो ये झारखंड राज्य में है ना, झारखंड राज्य में तोरांग का अर्थ क्या होता है? जंगल। सेवेंटी वन सवाल है, सेवेंटी टू को देखते हैं। आज हम मिर्ची के बिना भोजन की कल्पना भी नहीं कर सकते, इसे व्यापारी हमारे देश से लाए थे, दक्षिण अमेरिका से। यह भी अच्छा प्रश्न है कि आज हम मिर्ची के बिना भोजन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, इसे व्यापारी हमारे देश में कहाँ से लाए थे? दक्षिण अमेरिका से। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार जो है ये चीज़ पूछा, ये ध्यान में रखने वाली बात है कि मिर्ची जो हमारे देश में आई है ये कहाँ से? दक्षिण अमेरिका से। मिर्ची कहाँ से आई है? दक्षिण अमेरिका से आई है। इसमें सवाल है सेवेंटी फोर को देखते हैं। नीचे दिया गया कौन सा कथन मधुमक्खियों के छत्ते के विषय में सही नहीं है? तो नर मक्खियां छत्तों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, ये सही नहीं है। ऑप्शन नंबर डी गलत है। कह रहा है नीचे दिया गया कौन सा कथन मधुमक्खियों के छत्तों के विषय में सही नहीं है? तो नर मक्खियां छत्तों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, ये बात सही नहीं है। तो सही क्या है? सही है ऑप्शन नंबर एक, छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मधुमक्खियां होती है। सही है ऑप्शन नंबर बी, छत्ते में केवल कुछ नर मक्खियां होती है। और ऑप्शन नंबर सी सही है, प्रत्येक छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। प्रत्येक छत्ते में क्या होती है? एक रानी मक्खी होती है। ये तीनों बातें जो है सही है, लेकिन नर मक्खियां छत्तों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, ये बात गलत है। लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं सेवेंटी फाइव को।
हमारे देश का संविधान निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बनाया गया था? तो हमारे देश का संविधान जो है डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब अंबेडकर के नेतृत्व में बनाया गया था। हमारे देश का संविधान निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बनाया गया था? तो हमारे देश का संविधान डॉक्टर भीमराव बाबा साहब अंबेडकर के नेतृत्व में बनाया गया था। तो मित्र, आज हम लोगों ने 75 प्रश्नों को देखा और जो आज के प्रश्न थे यह जो है आपका लिया गया है इकतीस जनवरी 2021 का, है ना। 31 जनवरी 2021 के हम लोगों ने 75 प्रश्नों को देखे हैं पार्ट वन में। अब अगला वीडियो में पार्ट टू पोस्ट करूंगा जिसमें कि 76 से लेकर 150 तक प्रश्न होगा और उसमें जितना भी पैसेज होगा, गद्यांश होगा, पद्यांश होगा, सबको पढ़ेंगे और सारे सवालों को हम लोग देखेंगे। तो आज दीजिए हमको इजाज़त, और बहुत मेहनत लगता है, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा वीडियो। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद।